जैसल मेर पुलिस ने एक बड़ी सफलता हासिल की है. जिला पुलिस अधीकशक सुधीर चौधरी के निर्देश पर पुलिस थाना राम देवरा की टीम ने 70 लाग की चोरी का परदाफाश करते हुए मुख्या आरोपी मगेश कुमार को गिरफतार कर लिया है. घटना 20 नवंबर की रात की है, जब पीडित पवन कुमार सोनी, जो पेशे से सुनार है, ने शिकायत दर्ज करवाई की उनकी स्कौपियो गारी से 500 ग्राम सोना, 12 किलो चांदी और व्यापारिक दस्तावेज चोरी हो गए थे. पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए तकनीकी सहयोग और सूचनाओं के आधार पर आरोपी को धर्दबोचा. पुलिस ने चोरी में इस्तिमाल की गई स्कौपियो को भी जबत कर लिया है. मामले में विस्त्रित जाच जारी है. गिरफ्तार आरोपी का विवरन, मगेश कुमार, उम्र तीस वर्ष, निवासी रामदेवरा. इस कार्रवाई में शनकरलाल और उनकी टीम का सरहनिय योगदान रहा. पुलिस टीम में डालुराम, कमल सिंग, रामना रायन समेत अन्य पुलिस कर्मी शामिल थे. जैसल मेर पुलिस की इस काम्यावी ने ये साबित कर दिया है कि अपरादी कितना भी चालाक क्यों न हो, पुलिस की पकड़ से बच नहीं सकता. फिलहाल आरोपी से पूछताच जारी है और जल्द ही और खुलासे होने की उम्मीद.